नमस्कार जी, मैं मंजू, जो मेरे बहन भाई Morning Glory लगाने के शौकीन हैं तो वो अभी आराम से इसे लगा दीजिए और बहुत जल्दी फूल आते हैं। तो ये मेरे एक महीना के पौधे हैं। फर्स्ट अप्रैल को मैंने ये ग्रो किए थे और video me maine दिखाई भी थी कि ये निकल आए हैं। तो ये सात आठ दिन में इनकी जो जर्मिनेशन स्टार्ट हो जाती है। और ये देखिए छोटे छोटे पौधे हैं और इस पर ये बर्ड्स, फ्लावर बर्ड्स सारे कहीं ये बन गई हैं। और 20-22 दिन इनकी हाइट थोड़ी कम रही और अब दिन ब दिन इतनी जल्दी बढ़ रहे हैं कि अभी सुबह देख रहे हैं आप, छोटा सा पौधा है और शाम के टाइम बहुत लंबी हाइट हो जा रही है। तो मैंने वैसे इस पर खूब सारे videos बना रखे हुए हैं। इसे आप छोटे से छोटे pot में भी लगा सकते हैं। और लास्ट टाइम मैंने जो 900ml के डिब्बे में एक पौधा लगाया था और उसमें भी फूल, video नंबर है 1286। तो इस पर video search करने के लिए, पूरी जानकारी के लिए आप Morning Glory dot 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 Manju Handa organic gardening लिखें तो वो सब videos मेरे आपके mobile Screen पे होंगे, तो आप देख सकते हैं। तो video नंबर 1286 देख सकते हैं। वो ट्रैलीज लगाई थी मैंने सहारे के लिए, किस तरह से देना है सहारा। तो जब ये बस 20-22 दिन के बाद जब ये थोड़ा बढ़ने लगते हैं तो फिर आप इसे सहारा दे दीजिए, लगा दीजिए। तो मैंने जितने भी ये इसके सीड्स ये लगाए थे तो ये देखिए सब इसमें लग गया मल्होत्रा वाले ये डिब्बे में, इसमें pot में, और बस एक दो यहाँ पे नहीं हो गए हैं, तो बाकी सब के सब मैंने सब प्लांट्स इसी में चलने दिए हैं। तो इसे आप सीड से भी grow कर सकते हैं और जो रूट्स बनी होती है ना इसकी, उनका क्लम्प लेके कटिंग से उसे भी मिट्टी में दबा सकते हैं, तो उससे भी न्यू प्लांट्स बन जाते हैं। और ट्यूबर जो मोटे-मोटे रूट के जैसे बन जाते हैं उसमें उनसे भी बन जाते हैं। और फिर बरसात के टाइम जैसे इसकी stem cutting से ये कटिंग लेके, तो मैंने ये इसको सहारा कैसे दिया है ये मैं आपको दिखाती हूँ। ये मैंने परसों ही दिया है क्योंकि इतनी जल्दी अब बढ़ने लगे हैं। एक लकड़ी यहाँ लगा दी है और पिछली बारी मैंने कुछ अलग स्टाइल से लगाई थी तो बड़े घने प्लांट्स होते हैं तो मिलीबग्स का भी अटैक का, तो इसलिए मैंने दूरी दूरी पे ये लगाई हैं। एक यहाँ लगाई है, एक यहाँ, और एक इस तरफ बैक साइड में लगा दी है ऐसी, और ऊपर से इनको बांध दिया है। तो ये देखिए इतनी जल्दी बढ़ रही है, ये यहाँ तक ये हो गया है ये पूरा ऐसे, और ये भी बढ़ने लगी है। तो अगर आप आठ इंची के pot में एक पौधा लगाते हैं तो बढ़िया है, खूब अच्छे से ये फैलता है। तो मैंने तो अभी इसी में लगाए हैं, अभी मैं कुछ सीड और जो मेरे को खाली pot मिलेगा तो उसमें डाल दूंगी मैं। और मिट्टी को मॉइस्ट रखना है, वैसे भी ये जंगली प्लांट है और इसे ज़्यादातर लोग एनुअल के तौर पे ही लगाते हैं और जिन जगहों में जो मौसम थोड़ा जैसे ठंडा वगैरह रहता है तो उनमें ये विंटर के टाइम भी पौधे बन जाते बने रहते हैं, बट गर्म मौसम पसंद होने के कारण ये फिर जैसा ही थोड़ा मौसम में चेंज आता है तो ये बन जाते हैं और फिर खूब खिलना गर्मियों से ही स्टार्ट हो जाते हैं। तो बरसात के टाइम भी ये देखिए पूरे बर्ड्स ये बन गए हैं, ये देख रहे हैं। तो अभी मैंने इसे नेट के नीचे ही रखा है, हालाँकि मिट्टी इसकी मॉइस्ट है और जैसे ही धूप पड़नी शुरू होती है तो पत्ते इसके ये मुरझाए हुए होते हैं। तो मुरझाने से मतलब ये नहीं है कि आपने और और पानी दे देना है, ड्रेनेज सिस्टम इसका बढ़िया रखना है। और ये लकड़ियों को ऊपर से बाँध देना है। अगर अकेली अकेली लकड़ी ऐसे बिना बांधे छोड़ देते हैं ना तो फिर ये लुढ़कने लगती है ऐसे। और छोटे छोटे पत्थर ये लेके इस तरह से ये इसके जो भी स्टैकिंग लगाएँगे ना, ये इसके आसपास ऐसे दबा देने हैं ताकि ये मजबूती से ये थोड़ा अटक जाए मिट्टी में, क्योंकि ये पोट हमारा ज़्यादा गहरा नहीं है तो ये फिर ऐसे हवा से लुढ़क भी सकती है। तो ये देखिए मैं ऐसे हिला रही हूँ तो सख्ती से ये हो गई है, सेट हो गई है। और ये थोड़ा पौधे से थोड़ा सा दूरी पे लगानी है ताकि इसकी रूट जो है डैमेज ना हो। अभी इसमें मैंने लगानी है थोड़ी सी पत्थर। तो बस यही सब केयर करनी है इसकी और अभी आप लगा दीजिए। और कई मेरे भाई बहनों का ये कहना है, किसी ने पूछा था कि इनके जो फूल हैं वो पीले होके गिर जा रहे हैं, तो वो ज़्यादा पानी के कारण भी हो सकते हैं। अगर बहुत ज़्यादा आप मॉइस्चर दे रहे हैं, बहुत पानी रुका रह रहा है तो उससे भी हो रहा है। तो बस नेट के नीचे रखिए, वहाँ धूप भी अच्छी आनी चाहिए। तो मैंने नेट के एक साइड में रखे हैं जहाँ पे सुबह की अच्छी धूप भी आती है और ग्रोथ तो आप देख ही रहे हैं। तो आज एक महीना चार तारीख है, तो एक महीना तीन दिन के पौधे हुए हैं ये। तो फर्स्ट को तो मैंने ग्रो किए थे, एक महीना दो दिन ही समझिए आप, शाम के टाइम मैंने लगाए थे। तो ये है Morning Glory का बहुत जल्दी बढ़ता और अब इतनी जल्दी घने हो जाएँगे कि ये पूरा भर जाएगा। तो फिर हम यहाँ से निकलेंगे ना न्यू न्यू न्यू, तो इसमें भी ऐसे ऐसे कर सकते हैं इस तरह से, ताकि ये पूरा भरा भरा लगेगा और खूब सारे जो फ्लावर्स इस पर फिर ढेरों आएँगे और विंटर से पहले तक आते रहते हैं। इसके लिए आपको स्पेशल मिट्टी बनाने की ज़रूरत भी नहीं है। जहाँ कहीं आपके गार्डन में कूड़ा कचरा निकला है, ढेर निकला है, तो थोड़ी सी मिट्टी डालिए और उसी में ही इसके सीड डाल दीजिए, उसमें भी ये बहुत अच्छे से चल जाती है। जिन मेरे भाई बहनों के बड़े बड़े गार्डन है, फेंस बनाना चाहते हैं, तो लोग इसे फेंस के लिए भी ग्रो करते हैं तो बहुत ही अच्छी ये हरी भरी और फूलों से भरी हुई लगती है। तो हमारे यहाँ वैसे तो इस फूल की लाइफ जो इनके फूलों की एक दिन होती है, पर हमारे यहाँ बस धूप निकलने से पहले तक वो बने रहते हैं और फिर मुरझा जाते हैं। कई सारी वेराइटीज़ इसकी ऐसी भी होती हैं जो विंटर में भी अच्छे से चलती हैं, खूब अच्छे से फ्लावर्स देते हैं। तो मैं ऐसे एनुअल के तौर पे लगाती हूँ और फिर विंटर में मुझे पोट्स चाहिए होते हैं, मैं खूब सारे फ्लावर्स लगाती हूँ तो फिर मैं निकाल देती हूँ। वैसे भी इसकी ग्रोथ देखा ना आपने कितनी जल्दी एक महीने के पौधे में खूब सारे बर्ड्स नीचे से लेके ऊपर तक आ चुके हैं और विंटर से पहले तक ये खिलते ही रहेंगे और फिर मैं विंटर के टाइम इन्हें निकाल देती हूँ। तो आपके पास जो भी सड़े गले हिस्से पौधों के हैं उनमें थोड़ी सी मिट्टी मिलाइए और इसके सीड उसमें डाल सकते हैं और कोई ख़ास खाद वगैरह देने की भी इसे ज़रूरत नहीं है। तो अभी मैं पोट को नेट के नीचे रखने जा रही हूँ और मिट्टी को आपने मॉइस्ट ही रखना है।